हाय फ्रेंड्स, आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल upscinfo24 में स्वागत है। तो दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोग स्वस्थ होंगे और खुश होंगे। फ्रेंड्स, ये जो वीडियो है ये पीजीटी नागरिक शास्त्र का भाग एक सौ सैंतीस है। तो अगर आप TGT, PGT, LT grade और जीआईसी की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। दोस्तों, इस वीडियो में टोटल पंद्रह क्वेश्चन है, जो क्वेश्चन एक सौ छत्तीस से लेकर डेढ़ सौ तक चलेंगे। तो दोस्तों, आप पेन और कॉपी लेकर बैठ जाइए और अपने आप का मूल्यांकन स्वयं कर लीजिए। एक प्रकार से आपका ये टेस्ट है। तो दोस्तों, स्टार्ट करते हैं आज का पहला नंबर क्वेश्चन। क्वेश्चन है दोस्त, फ्रांस में राष्ट्रपति पद के लिए निर्वाचन हेतु कौन सी पद्धति अपनाई जाती है? क्वेश्चन है कि फ्रांस में राष्ट्रपति पद हेतु कौन सी पद्धति अपनाई जाती है, ये बताना है। ऑप्शन ए है द्वितीय मतपत्र पद्धति, ऑप्शन बी है एकल संक्रमणीय अनुपातिक पद्धति, ऑप्शन सी है अध्यक्ष चुनाव पद्धति और ऑप्शन डी है उपयुक्त सभी। तो आंसर हो जाएगा दोस्तों एक, ए सही हो जाएगा, द्वितीय मत पद्धति। द्वितीय मत पद्धति के द्वारा जो फ्रांस के राष्ट्रपति होते हैं उनका निर्वाचन किया जाता है, चुना जाता है, तो द्वितीय मत पद्धति के द्वारा। आगे देखते हैं एक सौ सैंतीस नंबर क्वेश्चन, और ये वीडियो भी एक सौ सैंतीस है। तो क्वेश्चन है दोस्तों, फ्रांसीसी संविधान की विशेषताएं हैं। फ्रांसीसी संविधान की विशेषताएं हैं, ये बताना है। ऑप्शन ए है बिना संविधान सभा के निर्मित संविधान, ऑप्शन बी है प्रस्तावना ही प्रस्तावना की महत्ता, ऑप्शन सी है संकट काल का शिशु, ऑप्शन डी है उपयुक्त सभी, उपर्युक्त सभी। तो एक सौ सैंतीस का आंसर क्या हो जाएगा? डी सही हो जाएगा दोस्तों। तो फ्रांसीसी संविधान की विशेषताएं क्या है कि उसको कहा जाता है कि बिना संविधान सभा के निर्मित संविधान है। प्रस्तावना की इसमें क्या है, इसकी महत्ता है, मतलब महत्व है। और ऑप्शन जो सी है कह रहा है कि संकट काल का शिशु भी फ्रांसीसी संविधान की विशेषता है कहा जाता है, उसको संकट काल का शिशु भी। तो ये तीनों जो है उपयुक्त सभी सही हो जाएंगे, तो वो विशेषताएं तीनों थी। आगे देखते हैं एक सौ अड़तीस नंबर क्वेश्चन, राजनीतिक संस्कृति की अवधारणा किसकी देन है? राजनीतिक संस्कृति की अवधारणा किसकी देन है? ऑप्शन ए है आमंड तथा पावेल का, ऑप्शन बी है कोलमैन का, ऑप्शन सी है डेविड ईस्टन तथा कोलमैन का, ऑप्शन डी है लूसियन पाई का। तो एक सौ अड़तीस का आंसर दोस्तों ए सही हो जाएगा, आमंड तथा पावेल का। राजनीतिक संस्कृति की अवधारणा किसकी देन है? तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा, आमंड तथा पावेल का। अगला क्वेश्चन देखते हैं एक सौ उनतालीस नंबर, अभिजन वर्ग है। अभिजन वर्ग क्या है, किस प्रकार का है, किसमें निवास करता है, ये बताना है आपको। अभिजन वर्ग से क्या तात्पर्य है। ऑप्शन ए है जनता से अलग अलग रहता है, ऑप्शन बी है जनता के बीच जाकर कार्य करता है, ऑप्शन सी है हिंसा में विश्वास नहीं करता है, ऑप्शन डी है सदा अस्थायी होता है। तो अभिजन वर्ग क्या है? तो आंसर हो जाएगा ए सही कि अभिजन वर्ग जनता से अलग अलग रहता है, ऑप्शन ए सही है। आगे देखते हैं 140 नंबर क्वेश्चन, फिलिप स्टर्निंग भाषा की स्वतंत्रता का दुरुपयोग किस सदन की परंपरा है? जिसको क्या नाम दिया गया है, टर्म है कि फिलिप स्टर्निंग, जिसको क्या कहा जाता है फिलिप स्टर्निंग को, कि भाषा की स्वतंत्रता का दुरुपयोग किस सदन की परंपरा है। ऑप्शन ए है ब्रिटिश लॉर्ड सदन की, ऑप्शन बी है अमेरिका सीनेट की, ऑप्शन सी है स्विस जो होता है स्विस का स्विट्जरलैंड राज्य परिषद, चीनी जनवादी कांग्रेस का। तो आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों 140 का बी सही हो जाएगा, अमेरिकी सीनेट। लिबिग फिलिप स्टर्निंग किस सदन की परंपरा है? तो आंसर हो जाएगा अमेरिकी सीनेट की। और फिलिप स्टर्निंग क्या है? तो ये है भाषा की स्वतंत्रता का क्या है, दुरुपयोग है, उसी को टर्म दे दिया गया है फिलिप स्टर्निंग। तो इस बात को आप नोट कर लीजिएगा। आगे चलते हैं दोस्तों 141 नंबर क्वेश्चन, अमेरिका में राष्ट्रपति के निषेधाधिकार को रद्द किया जा सकता है। निषेधाधिकार, निषेधाधिकार को रद्द किया जा सकता है यदि संबंध विधेयक को, यदि संबंध विधेयक को। तो ऑप्शन ए है दोनों सदन दोबारा साधारण बहुमत से पारित कर दें, दोनों सदन दो तिहाई बहुमत से पारित कर दें, दोनों सदन तीन बटे चौथाई बहुमत से पारित कर दें, और डी है सीनेट सर्वसम्मति से पारित कर दे। तो आंसर दोस्तों क्या हो जाएगा, बी सही हो जाएगा, अगर दोनों सदन दो तिहाई बहुमत से पारित कर दे तो। ठीक है, अमेरिका में राष्ट्रपति के निषेधाधिकार को रद्द किया जा सकता है। निषेधाधिकार मतलब एक प्रकार का उनको विशेषाधिकार रहता है, उसको रद्द किया जा सकता है किस विधेयक में? तो अगर कोई भी विधेयक है, अगर उसको दो सदन, जो सदन है दोनों सदन, उसका दो तिहाई बहुमत से अगर पारित किया जाए तो उसको रद्द किया जा सकता है। आगे देखते हैं 142 नंबर क्वेश्चन, यदि अमेरिकी राष्ट्रपति का पद रिक्त हो जाए और कोई उपराष्ट्रपति भी न हो तथा कौन राष्ट्रपति बना बनता है? जैसे इस समय कमला हैरिस हैं, शायद कमला हैरिस, तो वो इस समय उपराष्ट्रपति के पद पे हैं। तो जो भारत की मूल जैसे होता है भारतीय मूल की निवासी है तो ऐसे बोला जाता है, तो वो है तो कमला हैरिस। तो उस समय मान लीजिए कोई नहीं है, तब इस क्वेश्चन का जवाब क्या होगा ये बताइए। विदेश मंत्री, रक्षा मंत्री, सीनेट का उप प्रधान, ऑप्शन डी है प्रतिनिधि सदन का स्पीकर। तो कौन हो जाएगा दोस्तों? तो आंसर हो जाएगा 142 का डी सही हो जाएगा। प्रतिनिधि सदन का स्पीकर क्या होगा, उस पद को संभालेगा। क्वेश्चन क्या था कि यदि अमेरिकी राष्ट्रपति का पद रिक्त हो जाए और कोई उपराष्ट्रपति भी न हो तब कौन राष्ट्रपति बनता है? तो उस समय के लिए प्रतिनिधि सदन का स्पीकर ही उस पद को संभालता है। ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है एक सौ तिरालीस नंबर, दक्षिण अमेरिका में 1934 का नेटिव लैंड एक्ट संबंधित है। दक्षिण अमेरिका में 1934 का नेटिव लैंड एक्ट संबंधित है, किससे ये बताना है। ऑप्शन ए है दक्षिण अफ्रीका की राजधानी में काले लोग जमीन नहीं खरीद सकते। ऑप्शन बी है दक्षिण अफ्रीका की राजधानी में गोरे कालों के बीच किसी प्रकार का विभेद नहीं किया जाएगा। ऑप्शन सी है दक्षिण अफ्रीका की राजधानी में काले लोग स्वतंत्र रूप से विचार व्यक्त कर सकते हैं। ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो 143 का आंसर दोस्तों ये सही हो जाएगा आपका कि दक्षिण अफ्रीका की राजधानी में काले लोग जमीन नहीं खरीद सकते हैं। तो ये जो है दक्षिण अफ्रीका में, दक्षिण अमेरिका में 1934 का नेटिव लैंड एक्ट किससे संबंधित है? तो 1934 का नेटिव लैंड एक्ट दक्षिण अफ्रीका की राजधानी में काले लोग जो जमीन नहीं खरीद सकते इस चीज़ से संबंधित है। ऑप्शन ए सही है। 144 नंबर देखते हैं, प्रस्तावित मूल संविधान सभा में कुल सदस्यों का बंटवारा किस प्रकार होना निश्चित था? प्रस्तावित मूल संविधान सभा में कुल सदस्यों का बंटवारा किस प्रकार होना निश्चित था? ऑप्शन ए है मुख्य कमिश्नर क्षेत्र के चार प्रतिनिधि के आधार पर। ऑप्शन बी है ब्रिटिश प्रांतों के दो सौ बानवे प्रतिनिधि के आधार पर, देसी रियासतों के तिरानवे प्रतिनिधि के आधार पर। ऑप्शन डी है उपयुक्त सभी के आधार पर। तो 144 का आंसर क्या हो जाएगा? डी सही हो जाएगा, उपयुक्त सभी के आधार पे था। ठीक है, आंसर डी आपका सही है। अगला क्वेश्चन देखते हैं 145 नंबर, प्रारूप समिति ने प्रारूप संविधान तैयार कब कर कब संविधान सभा के अध्यक्ष को प्रस्तुत किया? प्रारूप समिति ने प्रारूप संविधान तैयार कर कब संविधान सभा के अध्यक्ष को प्रस्तुत किया? ऑप्शन ए है जनवरी 1948 में, ऑप्शन बी है मार्च 1948 में, ऑप्शन डी है दिसंबर 1947 में, ऑप्शन अरे ऑप्शन सी है दिसंबर 1947 में और डी है सितंबर 1947 में। तो 145 का आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? ये सही हो जाएगा जनवरी 1948 में। जनवरी 1948 में जो है प्रारूप समिति ने प्रारूप संविधान तैयार कर कब संविधान सभा के अध्यक्ष को प्रस्तुत किया? तो वो जनवरी 1948 में। तो दोस्तों इस, इसका आंसर क्या हो जाएगा? ए सही हो जाएगा। तो आप देख लीजिएगा। ठीक है, सन है, सन कभी-कभी इधर उधर हो जाता है, तो इसको आप लोग जरूर एक बार क्रॉस चेक कर लिया करिए। किसी भी क्वेश्चन का आप और कहीं देख रहे होंगे तो उसको क्रॉस चेक कर लिया करिए कि क्या सही है कि नहीं। आंख बंद कर किसी भी यूट्यूबर पे ना विश्वास करें, चाहे वो हम हो चाहे कोई भी हो। कभी-कभी एक आध क्वेश्चन गलत हो सकता है क्योंकि सभी लोग इंसान हैं। आगे देखिए, संविधान सभा द्वारा अंतिम रूप से पारित संविधान में कुल कितने अनुच्छेद और अनुसूचियां थी? संविधान सभा द्वारा अंतिम रूप से पारित संविधान में कुल कितने अनुच्छेद और अनुसूचियां थीं? ऑप्शन ए है तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद आठ अनुसूचियां, ऑप्शन बी है तीन सौ अंठानवे अनुच्छेद आठ अनुसूचियां, ऑप्शन सी है नौ सौ नब्बे अनुच्छेद सात अनुसूचियां, ऑप्शन डी है तीन सौ अठहत्तर अनुच्छेद सात अनुसूचियां। तो आंसर आपका ए सही हो जाएगा, तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद आठ अनुसूचियां थी। तो मूल रूप से जब संविधान बनकर हमारा तैयार हुआ था तो उस समय क्या हुआ था कि तीन सौ पंचानवे क्या थे, अनुच्छेद थे, और इन अनुच्छेदों को उस समय बाईस भागों में बांटा गया था और अनुसूचियां जो थी उस समय आठ ही थी। तो मूल रूप से जब पूछेगा, जब तैयार हुआ है उसमें मूल भी कहीं कहीं लिखा रहेगा, तो ये उस समय का पूछा जा रहा है, तो ये बताएंगे कि तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद थे, आठ अनुसूचियाँ थी। तो इसको आप नोट कर लेंगे। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन दोनों पूछ लिया गया है जिससे कि आपको कंफ्यूजन ना हो, ये प्रयास किया गया है। वर्तमान में भारतीय संविधान में कितने अनुच्छेद और अनुसूचियां है? दोस्तों वो जो था मूल रूप से जब संविधान बना था तब, अब इस समय आपको बताना है कि कितने अनुसूची अनुच्छेद है और अनुसूचियां कितनी है, ये बताना है। तो ऑप्शन ए है तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद बारह अनुसूचियां, ऑप्शन बी है तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद दस अनुसूचियां, ऑप्शन सी है तीन सौ चौरानवे अनुच्छेद आठ अनुसूचियां, ऑप्शन डी है तीन सौ नब्बे अनुच्छेद और सात अनुसूचियां। तो दोस्तों आंसर जो आ जाएगा आपका ए के साथ जाएगा, तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद और बारह अनुसूचियां हैं। वर्तमान समय में जो अनुच्छेद की संख्या है वो कितनी है, तीन सौ पंचानवे। जो अनुसूचियां हैं आठ से अब क्या हो गई हैं, बारह हो गई हैं, बढ़ गई हैं। तो आप इसको याद रखेंगे। और अनुच्छेद को लगभग में इस समय पच्चीस भागों में बांटा गया है, तो आप इसको याद रखेंगे। आगे चलते हैं एक सौ अड़तालीस नंबर क्वेश्चन, किस किस तिथि को पाकिस्तान के लिए पृथक संविधान सभा गठित की गई? किस तिथि को पाकिस्तान के लिए पृथक संविधान सभा गठित की गई? तीन जून उन्नीस सौ सैंतालीस योजना, पाँच जून उन्नीस सौ सैंतालीस योजना, दस अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस योजना, इनमें से कोई नहीं। तो एक सौ अड़तालीस का दोस्तों तीन जून उन्नीस सौ सैंतालीस योजना के तहत ही क्या किया गया था, पाकिस्तान के लिए पृथक निर्वाच पृथक संविधान सभा गठित की गई थी। जो ये योजना थी वो लॉर्ड माउंटबेटन द्वारा प्रस्तुत की गई थी। इस योजना में भारत और पाकिस्तान दो अलग-अलग राज्यों की स्थापना की बात की गई थी। तो आंसर होगा आपका ए, तीन जून उन्नीस सौ सैंतालीस। उनचास, एक सौ उनचास क्वेश्चन देख लेते हैं।
किस विधेयक को गुलामी विधेयक नंबर वन कहकर पुकारा गया? किस विधेयक को गुलामी नंबर वन विधेयक कहकर पुकारा गया? भारत सुरक्षा अधिनियम, सार्वजनिक सुरक्षा अधिनियम, रॉलेट विधेयक, इनमें से कोई नहीं। तो आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? तो इसका जो आंसर जाएगा वो कौन सा होगा ये आप बताइए। इसका भारतीय सुरक्षा अधिनियम या सार्वजनिक सुरक्षा अधिनियम या आपका रालेट एक्ट। तो इसमें से जो आंसर हो जाएगा वो बी सही हो जाएगा। सार्वजनिक सुरक्षा अधिनियम को गुलामी विधेयक वन कहकर पुकारा गया, तो ऑप्शन बी आपका सही है। आगे देखते हैं 150 और इस वीडियो का आखिरी क्वेश्चन, भारतीय संविधान के किस भाग को आत्मा की संज्ञा प्रदान की गई है? आत्मा की संज्ञा किस भाग को की गई है? मौलिक अधिकार को, प्रस्तावना को, संविधान के जो संविधान के सभी अनुच्छेद को, राज्य के नीति निदेशक तत्व को। तो आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी प्रस्तावना को। ऑप्शन बी इसका आंसर सही हो जाएगा। भारतीय संविधान के प्रस्तावना को जो है आत्मा की संज्ञा प्रदान की गई है। दोस्तों यहीं पे रहता, अगर वो चौंतीस वाला जो बत्तीस वाला है वो अगर रहता, अंबेडकर ने किसको कहा है तो उसको हम अंबेडकर जो कहें उनको हम लगाते हैं, ठीक है। अंबेडकर महोदय ने संवैधानिक उपचारों के अधिकार को क्या है, संविधान की आत्मा कहा है, बत्तीस अनुच्छेद जो बत्तीस है उसको कहा है संवैधानिक उपचारों का अधिकार, वो कहा है कि संविधान की वो आत्मा है। लेकिन उसमें जब, जब तक आपको अंबेडकर नहीं लिखेगा इसमें तब तक आप आंसर जो है प्रस्तावना को करेंगे। जब अंबेडकर लिख कर आएगा तभी आप उसको करेंगे संवैधानिक उपचारों के अधिकार को, संविधान की आत्मा की। अंबेडकर ने किस के किसे जो है संविधान की आत्मा की संज्ञा दी है तो वो है संवैधानिक उपचारों का अधिकार। लेकिन इस क्वेश्चन में यही सही होगा, प्रस्तावना आपका सही आंसर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स ये थे पंद्रह क्वेश्चन। हमने उम्मीद की थी, पूरा प्रयास किया था कि इसमें जो है रिलेटेड वर्ल्ड रिलेटेड जो क्वेश्चन है मतलब और संवैधानिक तुलनात्मक राजनीतिक विज्ञान से जो क्वेश्चन है उसको ज़्यादा पुट किया जाए अन्य देशों से। दोस्तों आप लोगों का रिक्वेस्ट था तो प्रयास था कि थोड़ा ज़्यादा उसमें लाया जाए, या अमेरिका के संविधान से हो या ब्रिटेन या फ्रांस के संविधान से। तो दोस्तों आगे यही प्रयास रहेगा कि और अच्छा वीडियो लाया जाए। अगर वीडियो का कंटेंट अच्छा लग रहा है तो आप प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें और चैनल पे नए हैं दोस्त तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें। दोस्तों आपका सहयोग मिलता है, आपका एक लाइक जो मिलता है वो हमारे लिए हौसला अफजाई का कार्य करता है, हमारा हौसला बढ़ जाता है। आप जानते हैं, आप समझते होंगे कि एक लाइक और एक मतलब सब्सक्राइब से या कुछ कमेंट से हमको मनोबल ही बढ़ता है। कभी ये नहीं होता है कि आप लोग कोई बताते हैं तो ऐसा नहीं लगता है कि हाँ मतलब कि कोई बड़ा वो हो गया है, इंसल्ट ही नहीं होती है। हाँ गलती हमसे होती है तो गलती को स्वीकार करते हैं, ठीक है, गलतियाँ हर इंसान से होती है। तो आप लोग भी पढ़ रहे हैं, तैयारी कर रहे हैं, तो आप लोग भी कमेंट करते रहिए, अच्छा लगता है। तो दोस्तों नमस्कार, क्योंकि सभी लोग इस जो चैनल पे जितने लोग हैं जो देख रहे हैं, आप लोग एक परिवार के हैं, एक हिस्सा है हमारे चैनल पे, ऐसा नहीं है आप लोग भी सदस्य हो। जैसे जैसे परिवार के सदस्यों की संख्या बढ़ती जाएगी ये चैनल और मतलब अच्छा होता जाएगा, यही प्रयास है। तो दोस्तों नमस्कार, शुभ रात्रि।